तो दोस्तों सुनिए आप लोगों ने ये आवाज़, कितनी क्रिस्पी बनी है ये काबुली चने की नमकीन। तो आज हम काबुली चने की एक ऐसी नमकीन आपके साथ शेयर करेंगे जिसको आप लोग एक बार बना के रखेंगे और महीनों तक स्टोर करके इसको आप खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाली। इसके साथ हम एक मसाला भी आपके साथ शेयर करेंगे। दोस्तों ये आगरा की मशहूर चना खोखले रेसिपी है। इसको मैंने सारे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आपके साथ शेयर किया है, तो आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आपकी ये नमकीन परफेक्ट बनेगी। Chana Namkeen बनाने के लिए दोस्तों हमने यहाँ पे एक कटोरी चने लिए हैं, जिनको रात भर के लिए हमने भिगो दिया था और अब ये अच्छी तरीके से फूल चुके हैं। इन चनों का हम पानी निकाल देंगे, अच्छे से साफ कर लेंगे और एक कढ़ाई में हम पानी गर्म करेंगे और इन चनों को हम उबालेंगे। दोस्तों हम चनों को कुकर में नहीं उबालेंगे, हमें इन चनों को खुले में ही उबालना है क्योंकि हमें इनको हाफ डन करना है, बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, नहीं तो जो Chana Namkeen है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो हम इनको खुले में ही पकाएंगे। अब इनको हम ढक देते हैं और बीच-बीच में चेक करेंगे। तो यहाँ पे 20 मिनट के लगभग हो चुके हैं दोस्तों, हम चेक कर लेते हैं। तो अब ये जो चने हैं दोस्तों एकदम परफेक्ट गल चुके हैं, बिल्कुल भी टूटा नहीं है चना। ये देखिए दोस्तों, आप चाहें तो एक चना हाथ में लेके दबा के देख सकते हैं कि ये परफेक्ट गला है या नहीं। चने का पानी हमने सारा निकाल दिया है, कपड़ा बिछा रखा है हमने यहाँ पे। चने को हम इस तरीके से फैलाएंगे। चने का जो पानी है उसको हमें एकदम से सुखा देना है, इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं रहनी चाहिए। तो हम इनको पंखे के नीचे फैला रहे हैं दोस्तों। अब यहाँ पे दोस्तों हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, यहाँ पे हम मसाला तैयार करेंगे। सबसे पहले एक चम्मच हम धनिया पाउडर ले लेते हैं, एक चम्मच ही हम इसमें साबुत जीरा ले लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें नमक ऐड करेंगे, स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेना है यहाँ पे हमें। जितना भी आप मसाला बना रहे हैं दोस्तों उसी के अनुसार यहाँ पे नमक ऐड कीजिएगा। तो एक चम्मच हम यहाँ पे अमचूर पाउडर ऐड करेंगे और आधा चम्मच हम यहाँ पे मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। आधा चम्मच हम यहाँ पे काली मिर्च ऐड करेंगे और छः सात के लगभग हम यहाँ पे लौंग ऐड करेंगे दोस्तों, लौंग ज़्यादा ऐड नहीं करनी है हमें। अब इस मसाले को हमें ग्राइंडर में डाल के पीस लेना है और इस मसाले को हम एकदम महीन पीसेंगे दोस्तों, इस तरीके से। ये देखिए ये मसाला एकदम महीन होना चाहिए। तो ये मसाला हमारा तैयार हो चुका है। तो अब यहाँ पे हम दोस्तों चने ले ले रहे हैं। तो चने में हम ऐसा क्या ऐड करेंगे जिससे कि ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनके तैयार होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, पानी एकदम अच्छी तरीके से सूख चुका है। इसी तरीके से हमें चने का पानी सुखा देना है दोस्तों। तो एक चम्मच भर के हम यहाँ पे कॉर्न फ्लोर ऐड कर रहे हैं दोस्तों। हमने यहाँ पे एक कटोरी चने लिए हैं, तो उसमें हम एक चम्मच कॉर्नफ्लोर को ऐड करेंगे और अच्छे से इस तरीके से हम मिक्स करेंगे। सारे चनों में अच्छी तरीके से कोटिंग हो जानी चाहिए दोस्तों। तो यहाँ पे ये एकदम परफेक्ट है। ये देखिए, एक एक चने के ऊपर लेयर आ चुकी है। इसी तरीके से आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आइए दोस्तों, हम चलते हैं, इनको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमने कढ़ाई में तेल गर्म कर लिया है अच्छे तरीके से। पहले हम एक चना डाल के चेक करेंगे कि ये तेल जो है एकदम परफेक्ट गर्म हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे तेल अच्छे तरीके से गर्म हो चुका है दोस्तों, आप देख सकते हैं चना एकदम से ऊपर आ गया, ये देखिए। तो अब इसमें हम चने को ऐड करेंगे और हम हाथ से यहाँ पे चने को ऐड नहीं करेंगे दोस्तों, क्योंकि इसमें एकदम से बबल्स बनते हैं। तो हम किसी चम्मच से धीरे धीरे करके चने को ऐड करेंगे यहाँ पे। और एक साथ हम सारे चने नहीं ऐड करेंगे दोस्तों, थोड़े थोड़े करके हमें फ्राई करना है, तभी ये चने हैं जो दोस्तों वो बहुत ही क्रिस्पी बनके तैयार होंगे। दोस्तों चनों को फ्राई करते समय हम फ्लेम को मीडियम हाई पे रखेंगे, तभी इन चनों को फ्राई करेंगे। और जैसे ही ये चने अच्छे से फ्राई हो जाएंगे, ये अपने आप से ऊपर आ जाएंगे, इस तरीके से तैरने लगती हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, चने अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन के हो चुके हैं, यानी कि चने एकदम परफेक्ट फ्राई हो चुके हैं। इनको हम निकाल लेंगे। इसी तरीके से दोस्तों हम बाकी के चने भी फ्राई करके रखेंगे। तो ये चने हमारे तैयार हो चुके हैं, कितना प्यारा कलर आया है, आप देख सकते हैं दोस्तों। ये आवाज़ सुनिए दोस्तों, चने कितने क्रिस्पी बने हैं। अब इसमें हम एक चम्मच मसाला ऐड करेंगे। तो इनको हम गरम गरम चने पे इस तरीके से ऐड करेंगे दोस्तों। थोड़ा सा मसाला इसमें और जाएगा, तो यहाँ पे हम आधा चम्मच और भी मसाला ऐड करेंगे। अब इनको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे चने में। सभी चने के ऊपर ये मसाला लग जाना चाहिए दोस्तों। इस तरीके से हम मसाले को मिक्स करेंगे इस तरीके से। तो ये लीजिए दोस्तों, तैयार है chana Namkeen. ये काबुली चने की नमकीन आप एक बार बना के रख लीजिएगा और एयर टाइट डिब्बे में भर के रखिएगा। आप तीन महीने तक ऐसे ही खाते रहिएगा चाय के साथ। दोस्तों मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.